Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 1 की Hindi Workbook chapter 14 ek budhiya. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक ek budhiya चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं, Workbook बनाते हैं। आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, बुढ़िया का क्या नाम था? तो बुढ़िया का कुछ नाम नहीं था, ठीक है। अब है कि वह दिन भर क्या करती थी? तो दिन भर वो क्या करती थी? तो वह दिन भर खाली रहती थी, कुछ नहीं करती थी। क्या बुढ़िया सारा दिन आराम करती थी? तो नहीं। उसके बाद फिर देखिए शाम कब होती है? तो दोपहर के बाद शाम होती है। अब यहाँ पे क्या करना है कि बुढ़िया कौन-कौन से काम कर सकती है, सही का निशान लगाओ। तो अब देखिए बुढ़िया क्या-क्या काम कर सकती है उस पे आपको निशान लगाना है। तो देखिए दौड़ सकती है तो नहीं होगा, पेड़ पर चढ़ सकती है नहीं होगा, तो सब्जी काट सकती है, इसमें हम टिक लगाएंगे। पढ़ सकती है तो नहीं, चावल बीन सकती है, इसमें टिक लगाएंगे। खाना बना सकती है, टिक लगाएंगे। नदी में तैर सकती है तो नहीं, आराम कर सकती है तो इसमें टिक लगाएंगे। तो ये सारे काम एक बुढ़िया कर सकती है। अब है कि कविता की पंक्तियाँ पूरी करो। तो कहीं ek budhiya thi जिसका नाम नहीं था कुछ भी, ठीक है। कहीं ek budhiya thi जिसका नाम नहीं था कुछ भी। दोपहरी दिन रात सवेरे शाम नहीं, नहीं थी कुछ भी। अब देखिए ये पंक्ति बस इसे पूरा करना है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे पूरा कर लेंगे। उसके बाद है कि तुम्हारे घर में कौन क्या करता है, सही वाक्य पर ठीक का निशान लगाओ। तो देखिए मेरी माँ क्या करती है, खाना बनाती है या खेती करती है? तो खाना बनाती है। उसके बाद मेरे पापा चांद पर जाते हैं या काम पर जाते हैं? तो काम पर जाते हैं, उसमें टिक लगाना है। और उसके बाद है कि मेरी दादी जी सब्जी काटती है या बिजली की तार ठीक करती है? तो सब्जी काटती है। मेरे दादाजी तो अखबार पढ़ते हैं या बाज़ार से सब्जी लाते हैं? तो अखबार पढ़ते हैं। मेरी बहन सफाई करती है या सारा दिन खेलती है? तो क्या करती है, सारा दिन खेलती है, इसमें टिक लगाएंगे। मेरे च-, मेरे, मेरा भाई तो वो पढ़ाई करता है या सारा दिन सोता है? तो पढ़ाई करता है।
उसके बाद है कि मैं तो पौधों को पानी देता हूँ या सारा दिन पढ़ता हूँ, तो क्या होगा? सारा दिन पढ़ता हूँ। तो इस तरह से इसमें टिक लगाना है। इसके बाद है कि तुम्हारे घर में सबसे ज़्यादा कौन काम करता है? तो मेरी माँ करती है, ठीक है, मेरे घर में सबसे ज़्यादा मेरी माँ काम करती है, लिख देंगे। उसके बाद है कि तुम्हारे घर में सबसे ज़्यादा कौन आराम करता है? तो मेरी दीदी आराम करती है, तो ये लिख देंगे। तो बस ये छोटा सा चैप्टर था Workbook जो कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा मेरा पढ़ाना? अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.